हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्रप्रदेश के पूर्व डी जी पी और वरतमान में रासवा सांसर ब्रिजलाल जी सर जिस तरह से मुक्तार अंसारी की मृत्यू ही लगातार बिवाद हुआ लेकिन आप पुलिस के सरवुच पत पर उत्रप्रदेश में आप रहे जब मुक्तार अंसारी जब शुरू कर रहा था अपना जो गैंग बनाने के काम जो शुरू कर रहा था तब आपने उसको देखा किस तरह से तो क्या कुछ आपकी जानकारी में था किस तरह से मुक्तार अंसारी तयार हुआ, किस तरह से आगे एक गैंग बनाई, किस तरह से उसने काम करना शुरू किया। यह उनका गुर्गा था, इसको बदमासी का बड़ा सौक था, तो एक बड़े गैंग लीडर मिल गए उसमें था, उस राजपूत परिवार में 24 जून 84 को ठाकुर रंपस सिंख की हत्या, उनके भतीजे सादू मकनुसी ने किया, डेड़ विश्वा जमीन पर, और जिसके सिल् उसके भतीजों ने किया, तो 10 अक्टूबर 85 को मकनुसी को रंपस सिंख के बेटों ने, जिसमें में था, त्रिभून सिंख, और उधर ब्रिजेश सिंख, उसके बाप का मर्डर हुआ था, धौरारा में, एक साहब सिंख होते थे, इन सब लोगों ने मिल करके मकनुसी का मर् इसने किया था, दो जनवरी 86 को थाना साहित पूर छेतन में, जब इसने दो भाई, बिरंदर सिंख बेडा और डाक्टर राम बिलाज सिंख, जो रंपस सिंख के बेटी थे, उनको मार दिया, फिर मुक्तार ने इनका बेटा रंपस सिंख का हवलदार राजिंदर सिंख बना मारस ट्रेफिक लाइन में तनाब था, उसके गेट पर मारा, और उसके बाद साधू सिंख जो था, अब इसका गुरू था मुक्तार का, वो अपना अफजाल अंसारी बिधायक बन चुका था, उसके प्रयास से ये जेल से आगे हस्पिटल में, उनके पतनी को बच्चा सुबा था, सुबा सुबा एक गाड़ी पहुचती, अमबेस्टर, उसमें कुछ वर्दी धारी निकलते हैं कि चकिंग करना है, और साधू सिंख के उहीं मार दिया, और उसके साधू सिंख के मारने बाद ये पूरा गैंग पहुचा मुडियार घाओं में, और वहां उसका भाई धामोदर था, उसको मार दिया, एक रामा संकर सी मार दिया, घर करनो कर मार दिया, और साधू सिंख ले गया धानापुर, वहां दो मार दिया, इस तरह से साधू मकनु गैंग समावत हुआ, तो उसकी गैंग की कमान समहाली मुक्तार अंसारी ने, उधर ब्रजेस और मिल गए थे, इन दोनों के गैंगवार में, दर्जन नहीं, हंडर्स में लोग मरे, तो इस तरह मुक्तार अंसारी की सुरुवात हुई, लेकिन मुक्तार अंसारी जो राजनेतिक रूप से मजबूत हो करके, एक बड़ा बदमास बना, अपने भाई, अफजाल अंसारी के सा चुनाओ लड़ना चाहता था, और उस समय कासी राम जी ओ मुलाइम सिंह समझावता किया, एक नारा चला, मिले मुलाइम कासी राम हवा में उड़ गया जैसर राम, मुक्तार चाहता था गाजीपूर सदर से चुनाओ लड़ना, मानुवर कासी राम जो जाते थे सबी दिन स चदिकी साभ थे, जो मुक्तार के साडू लगते थे घाजीपुर में, वहीं रुखते थे। तमाम जो बड़े-बड़े नेता थे बामसेफ के, इसके मुक्तार अफजाल ने स्वोर्स लगा करके कि घाजीपुर सदर मुक्तार को मिल जाए। मुक्तार जेल में था मानुवर कासी राम इसके बाद भी टिकट इसको नहीं दिये उन्होंने अपने एक सायोगी बिस्वनात नाम मुनीब दलित उनको जनरल सीट शेट टिकट दिया बीस नॉम्बर 93 को सुबस चुनाओं के लिए ओट पड़ना था और 19 की रात में 11 बजे विस्वनात राम मुनीब दलित घर चे निकले और दो गाड़ियां आती है मोटर साय के लिए और तड़ा तड़ गोली मारते हैं मारते लिए उनको टिकट नहीं मिला तो चाता था मुझ ने टिकट दिया कालासनात यादों को और रोते हुए पहुचे किसा मुक्तरवा मार देगा उस चुनाओं यह आतंग था कि टिकट मिला स्योवर जीतना था और कालासनात यादों ने हिम्मत नहीं की लड़ने की और उसने तो यहां तक किया जो एस्पी गाजीपुर में उस संदीव सालूं के 2 माँ, अवैसंकर 4 माँ, मिरंदर कुमार 28 माँ, अविनाश्चंद्रा 2 माँ, अखिल कुमार आज कले एडी जी है 1 माँ, राजे सिरवास्तो 11 दिन, इर्रविंदर 3 माँ, तरुन गावा 3 माँ, एनके सिरवास्तो 5 माँ 15 दिन, डाक्टर पितिंदर सिंग 7 आटमा ब्रिजराज 5 महीना 6 दिन सो भास-दुबे एक महीना 20 दिन कि विके गर्ग 4 महीना 2 दिन बैवो कृष्णा 2 महीना 8 दिन आनंद कुलकनडी 2 महीना 10 दिन रवि संकर छभी 1 महीना 2 दिन और जस्भीर सिंग एक दिन तो मुक्तार ने ये किया अगर उसके हमसार कोई S.P. नहीं काम करता तो रहता नहीं पाता था और उनको रखता तो जिसके हमसार काम करने और सही बात इसका काम क्या था अपराद और जो सिपाही इसने भरती कराए मैं एक साफ बना चाहता हूँ कि पोलिटिकल के अलामा जो इसने भरती कराए जो पूलिस फोर्स को क्रिमिनलाइज किया तो इसके क्राइम को बढ़ाने में इसको मजबूत बनाने में पुर्वांचल के पूलिस कर्मियों का बड़ा रोल रहा और उसमें क्यों सिपाही नहीं आई पियस आप साफ तक सामिल थे दो घटनाए बताना चाहूँगा 2004 में मैं आईजिलानाडर होता था संसिदी चुनाव हुआ और आईजिलानाडर ही नोडर अफसर होता है हमारे पूरे प्रदेश में बहुत अच्छा चुनाव हुआ गाजीपुर में चुनाव होता था मुक्तार ने दहसत फैलाने के लिए जैसे सुबह चुना हुआ हुआ मुहमदाबाद इसका जो अपना मेंकसबा है एक बियार थे बीजे पी के ओवर कर उनको एक सैंतालिस धर्ड़ा धर गोली मारी दहसत हो जाए तमंचस मार सकते थे एक सैंतालिस से फिर दिन में करीव एक मुझे मैं बैठा कंट्रोल रूमें देख रहा था वहां पर एक अवलेस राय थे मरुसिना जी के गाउं के असपास के उनको यह के सैंतालिस मार दिया दस्यों बूत पर बाहर यह के सैंतालिस दना दन इसके जितने गुर्गय अताउर रहमान बाबू सहाबू मुन्ना बज 2004 में यह सांसद बन गए मैंने रेकमंट किया था यह गाजीपूर का एलेक्शन काउंटर मांड कर दिया जाए लेकिन मुलाहिम सिंग की सरकार थी तो इस तरह से दूसरा कहना चाहूंगा एक लाइट मेशिन गन का पकरन हुआ मैं आजिल आनॉटर था डीजी आफिस में दराय को 500 मीटर रेंज से मार दिया जाए पाउरफुल उतन होता हमारा इंफेंटरी का उसके बाद चो 600 गोली पर मिनट फायर करती है इसका गनर था मुननर यादो उसके माध्यम से उसने बाबुलाल यादो उसका भांजा था उना से राश्ट्री राइफल से लाइट मिश शिंगन और धेर सारे कार्थुष पगड़ी पोटा होता था जो मानने अटल विहारी भाजपई जिने बनवाया था जिसको मन मोहन सिंग सरकार आते ही उसको खतम किया गया तुस्टी करण की राजनीत में तो पोटा का मकदमा काइम हो गया है और उसमें मुननर यादो मुक को से इस दिफा दे दिया अब चुटी कि पोटा काम गदमा काइम हो चुका था परजिक्यूशन के लिए शासन में माने मुलायम सिंग जी ने मुक्तार अंसारी को पराजिक्यूट नहीं होने दिया परमिशन नहीं दिया मुननर यादो और बावुलाल यादो को दद्दस स बद्धकारी रहें यूपी स्टेएफ के आप चीफ रहे हैं हर तरह के आपने जो दुर्दान तपरादी हैं उसे आप लिपने तो आप मुटारां सारी की मौत का कारण क्या मानते हैं मौत का कारण अल्ड़ी कई डाक्टरों के पैनल से जिसमें बहुत सीनियर डाक्टर नहीं कि लोकल डाक्टर मुखकर लिये हूं और किया गया क्या पाया गया हार्ट अटेक प्योर हार्ट अटेक उसके बावजूद ही मेस्टर इंक्वारी ओडर है यह जो पार्टियां है यही तो लाभानुईत होती थी बताने कांग्रेस ने तो पंजाब में रखा इसको जोगी आदितनास लाए समाजबादी पार्टी तो इसको पालती रही लेकिन अखले स्यादों कांग्रेस नहीं देखेंगे क्रिशना रंदाल की पतनी पर क्या भी था जो इसने दरजनों माडर किया पुलिस वालों का माडर किया उनके परिवार का भी थे तो केवल एक ओट बैंग के राजनीत के लिए प्रभाविद करने के लिए यह पार्टि से जो ओट बैंग के सौधागर हैं और कांग्रेस तो वही है जो पंजाब में रख करके इसको पालती थी और समाजबादी पार्टी का तो पाला हुआ गुरगाई है जिसने इसको इतना मजबूत बनाया और जेल में गाजीपूर जेल में समाजबादी पार्टी थी अरे तो जब राजू पाल के हत्या कांड हुई दिन दाड़े ओभी एक हैसना ताली चली थी तो उन्होंने क्लियर कट क्लींचिट दिया कि अतिही कामद असरप का कोई रोल नहीं है एक फोटो वाइरल हुई थी अतिही के घर जाकर उसके कुत्ते से हाथ मिला रहे था माने मुल जाने वाली जितने बड़े बादमास उत्तर प्रेस के उसको समाजबादी पाला इतने नहीं चंबल के डगायत चैयो निर्वो गुजर हो ददुआ ठोकिया हो मैंने का नहीं ददुआ के बाई और उसके बेटा और भाईयों को मलायम सिंजने समाजबादी में उस समय दिया जब ददुआ पर साथ लाग का इनाम था फरार था तो इवन एलक्षन जब आते थे तो चंबल के डगायत फरमान जारी करते थे समाजबादी पार्टी कोश्म देते थे निर्वे गुजर इतना वो पापुलर हो गया था मीडिया चली जाती थी तो काता था मैं तो समाजब जान जारी कराते थे बूत कैप्चरिंग चंबल रेंज में होती थी डगायतों से हाथ जोगी राज है चंबल समाथ हो गया जितने माफिया कुछ मारे गए एक कुछ जेल में हैं बाकी की हिम्मत नहीं हो रही है अब आए संपत्यों पर बुल्डोजर चल रहा है गरीबों क है और यह आज इस्तिती यह बनी है तब उत्तर प्रदेश में 40 लाग करोड का इन्वेस्टमेंट आया है और जो पांच टिलियन की कुनामी हम लोग कलपना कर रहे हैं कि उसको हम डेड़ दो साल में अचीव करेंगे उसमें एक टिलियन डालर की कंट्रिबूशन उत्तर प् करने के लिए तो उत्तर प्रदेश प्लिस के पूर्व सबसे बड़े स्टकारी डीजीपी रहे यूपी एस्टीफ के चीफ रहे और पूरा उस समय मुक्तार अंसारी के शुरुआती दिन से लेकर और मौत तक कि किस तरह से मुक्तार अंसारी ने पूर अपना गैंग तयार क किस तरह से काम किया, किस तरह से राजनेताओं की सहप आकर राजनीत में बड़ा एक मुकाम हासिल किया, उन्स सब बाताओं के बारे में ब्रिजलाल जी ने जानकरी दी, केमरापरसन संजी बर्मा के साथ, पवन गौड नपकीटीन, दिल्ली.